दिव्या गर्वाल का ब्रेक अप हो चुका है और आप सभी जानते हैं कि दिव्या और वरून 2022 में शादी करने वाले थे ब्रेक अप के साथ ही दिव्या ने एक लंबा चौणा पोस्ट लिग डाना जिसके बाद फैंस के भी हुग तोते हुग गए क्या कुछ कह रही है दिव्या चलिए आपको बताते हैं लेकिन आपको ये भी बता दे कि वरून का तरुट बूरे तरीके से पूप गया है आली में दिवरू की फैमली में जब शादी हुई थी तब दिव्या इस अनाज में नजर आए थी और लग रहा था कि दिव्या चानी के बंदर में बन चानके लेकिन ऐसा हो नहीं सका और ये रिश्टार टूप गया दिव्या ने ये पोस्ट क्यों डाला कैसे डाला क्या हुआ दूप के बीच में ये तो समझ में नहीं आया लेकिन दिव्या के पोस्ट ने काफी कुछ फैंस को अंदासार लग चुका आए आप सभी जानते हैं कि दिव्या अपने पोस्ट को लिकत कैसी है बिग बॉस में हम सब ने उन्हें देखा है और यहां पर दिव्या रहे हैं पोस्ट को शेयर करते हुए लेक डाला की सिंदगी एक सब्सक्रस के दरा है मेरे साथ जो कुछ हो रहा है उसके लिए मैं किसी को दोश पहें दूगी मुझे रखता है कि सब कुछ खत्म हो चुका है और यह ठीक ही है मैं सांस लेना चाहती हूँ और खुद के लिए जीना चाहती हूँ अभी यह समुदचा जा रहा है कि वरूपूर दिव्या पर कोई पावत्या दोस्ट को लगाते हैं लेकिन इसके साथ ही दिव्या यह फिरिकती है कि मैं इसके द्वारा यह बताना चाहती हूँ पोस्ट के सब्गे कि मैं अपने जीवन के इस गदब पर हूँ कि वर्प्र सिंदी की अख्रे तरीके से जीने दिल समेचा लिए हूँ इससे बहार निकलना सिफ मेरी पस्ट है मैं हकीकत में उसके साथ बिदाएव एक खुश्यूमा परूप वो बहुत साथा इंपोरेंट से थी मुपट प्यार है वो अच्छा लगा है और हमेशा मेरा अच्छा दोस्ट रहे का अशीने पैस्ट का समान करेगा लेकिन अब मैं किसी तरह के बंदर रहे नहीं नहीं तो दिविया ने ये पॉस्ट शेयर किया है और यहां पार खला मच जाए हुच्छे सो तुम्हां कि आख लोगा है दिविया नहीं सब्सक्राइब के लिए क्या वरू के साथ वो जिदाए नहीं जी रही थी